दोस्तो यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन दबाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबाके मेरी सभी लेटेस्ट वीडियो का आपडेट सबसे पहले लो थैंक यू ये भाई तेरा ध्यान की दर है तेरा भाई इदर है और आज आपकी में ले के आया हूँ बियादी एडवास और मोश्ट अपकमिंग स्मार्टोन जिसका नम वन प्लस 6T है इसके क्या-क्या फीचर्स है और यह इंडिया के अंदर कब लोंच होने वाला है और इसका क्या प्राइज होगा इंडिया के अंदर यह सारी की सारी जैनकारी आज आपको मैं बताऊँगा विद्प्रूफ के साथ तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहरे में आपको इसकी स्पेसिफिकेशन बतायता हूँ इसके बाद में आपको गता हुआ कि यह इंडिया के अंदर कम नोच होगा और उसका क्या प्राइज होगा इस फोन की डिस्प्लेइज 6.4 इंच ही होगी एमोल स्क्रीन होगी जिससे आपके क्लियर कलर लाएंगे और इसके अंदर आपको गोर्टर ड्रोप नोच मिलेगा जो फोन को काफी ज़्यादा एडवांस और नहीं लूप देता है इसका स्क्रीन रेशियो 91.5 परसंट है जिससे आपको अच्छी हो प्लियर स्क्रीन मिलेगी देखने के लिए और स्क्रीन की क्वालिटी की बात की जाए तो स्क्रीन 2340 मिल्टिकला 1080 पिक्सल की क्वालिटी आपको मिलेगी इसकी स्क्रीन प्रोटेक्शन गोरिला ग्लास सेक्स कर रहा है इसके अंदर ओप्रेटर इस सिस्टम 9.0 पाई का डला हुआ है जो काफी ज़्यादा लिटेस्ट है इसके अंदर फिंगरपिट सेंसर लगा हुआ है जो में डिस्पले के अंदर ही है जैसे आप पोटो में देख सकते हैं ठीक है और इसमें फेस अनलोग भी मिलेगा आपको इसके आप प्रोसेसर की बात कर ली जाए और इसके अंदर कोईलिकम स्नेफडेगन डाड़ा हुआ है जो काफी ज़्यादा फाक्श्ट है उसके अंदर और इसका जीप्यू एड्रेजनौ 630 है जो काफी ज़्यादा लेटेस्ट और काफी हास्ट माने जाथे है गाइड इसका जो में कैमरे है तक बैकका विए ट्रिपल केमरे, और ट्रिपल केमरे कैसे वह बतायता हूँ, पहला केमरा होगा 20 Mp ikka或 दूसरा 12 memp Jeesi तो जो टीसरा केमरे हे वह टी ओए 5D का ॉ अ तो इसके अधना क्LA elders के मिलेगा मुण उसको बढ़ता है यह वहली टेक्नोलोजी उसकर ही है अब आप सोच लोगे T.O.F क्या है T.O.F का फुल फॉर्म होता है Time of Flight Sensor Technology यह कैसी एडवांस और बिल्कुल नहीं टेक्नोलोजी आईगी है अब जब यह फोन लोज होगा तब हमें इस फीचर के बारे में पता चलेगा और है बाके में यह तीन कैमरे के अंदर इसके कैमरों के क्वांटी की बात कर लिजाए तो यह 4K वीडियो और फोटो शूट करता है जो बिल्कुली क्लियर आपको डिटेल में फोटो मिलेगी अब इसके फ्रन्ट कैमरे की बात कर जाए तो यह वोटर ड्रोप नोच के अंदर ही लगा हुए जैसे आप फोटो में देख सकते हैं यह 25 मेगा पिक्सल का है इसके अंदर आपको LED फ्लेश लैट डही मिलेगी लेकिन कैमरा बिकुल क्लियर है और क्वार्टी काफी रहता अच्छी आपको मिलेगी इसमें भी आप 4K क्वार्टी की वीडियो फोटो की सकते हैं इसके अंदर आपको दो तरीके के वेरेट देखने को मिल जाएंगे जैसे पहला वेरेट तो होगा 6GB RAM और दूसर वेरेट होगा 8GB RAM बलाग और इसमें भी आपकी ROM अलग अलग होगी जैसे 64GB की ROM होगी 128GB की ROM होगी और 256GB तक की ROM भी होगी इसके अंदर आप SD Card मतलब एक्ट्रा जो मेमरी होती है न तो वो नहीं जाल सकते इसके अंदर ये थोड़ा माइनस पोइंडेस में तो कोई दिकती लेकिन इसकी ROM यानि internal memory काफी जाज़ा अच्छी है बसाब आला आला लेवल की है जो उन से आपको जितनी capacity चाहिए उतनी आप ले सकते हो इसकी अब बैटरी की बात कर लिजाए तो इसकी बैटरी 3500mAh की पावर वाली है और इसके अंदर वो smart charging technology है जिसकी मदद से आपका phone 35 minute में मातर 35 minute में फुल चार्ड जो रहेगा ये काफी advanced और काफी new technology है जो बहुत अच्छी लगी है विली में को मेरे वे सारी की सारी जानकारी एक साइट से बता चलिए जिसका नाम gistop.com है आपको flash कर रहा होगा है नीचे याफोर वहाँ पे listed हो चुका है और वहाँ पे इसकी सारी की सारी जानकारी है गाइट मैं आपको इसके price के बार में बताऊं तो उस site के उपर इसका price 569 dollar रुपे लिखा हुए यानि इससे अगर इंडिया के पैसों में convert किया गए तो 40,000 के आजपास आपको इसका price मिल जाएगा जो features के इसाब से कफी जज़ा अच्छा है प्राइस ज्यादा नहीं है मेरे साब से तो ओल यानिडिया के तब कब लोच होने वला है आपको मैं ये भी बतायता हूँ ये इंडिया के अंदर 15 से लेकर 17 अक्टूबर के बीच में लोच जरूर होगा अगर आपको मेरा ये रिव्यू पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और मेरा चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले थैंक यू